नमस्कार, जय हिंद साथियों, सभी प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी सभी का वेलकम, अभिनंदन है आपके अपने our channel Jaiswal coaching centre पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। साथियों, बात करेंगे biology जीव विज्ञान के अति महत्वपूर्ण टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस जो समस्त एग्जाम में पूछे जाते हैं। समस्त एग्जाम से ये टॉप हंड्रेड सेलेक्ट किए गए हैं जो बार बार पूछे जाते हैं। तो गवर्नमेंट एग्जाम को फतेह करना है तो biology के जीव विज्ञान के टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देर न करते हुए शुरुआत करते हैं। टॉप हंड्रेड क्वेश्चनों में से आपका जो है पहला प्रश्न जो है ऑलरेडी आप लोगों के स्क्रीन पर आ चुका है। पहला प्रश्न साथियों पूछा जा रहा है, जीव विज्ञान का पिता biology ऑफ फादर किसे कहा जाता है? चार्ल्स डार्विन, लीनियस, अरस्तु, मेंडल को। तो जीव विज्ञान के जनक सभी लोग जानते हैं किसको माना जाता है, अरस्तु को माना जाता है। फादर ऑफ biology अरस्तु। जीव विज्ञान शब्द को किसने दिया ये अगर पूछा जाता है तो जीव विज्ञान जो शब्द है दोस्तों इसको लेमार्क और ट्रेविने, टेविरेनस ने दिया था। कब दिया था? 1802 ईस्वी में दिया था। और भारत में आधुनिक जीव विज्ञान के जनक अगर पूछा जाता है, भारत में आधुनिक जीव विज्ञान के जनक पूछा जाता है तो वो हैं दोस्तों डॉक्टर पुष्पमित्र। अगर आधुनिक जीव विज्ञान के पूछा जाता है पुष्पमित्र भार्गव जी है। इसके बाद आपका दूसरा प्यारा सा प्रश्न, जीवन का भौतिक आधार फिजिकल बेसिक इनमें से क्या होता है? जीन, कोशिका, माइटोकॉन्ड्रिया, जीव द्रव्य। तो जीवन का भौतिक आधार फिजिकल बेसिक जो होता है वह आपका क्या कहलाता है? और वह कहलाता है दोस्तों ऑर्गेनिज्म, अर्थात जीव द्रव्य की बात करेंगे। इसके साथ ही अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम कोशिका का पता फर्स्ट सेल किसने लगाया था? तो सर्वप्रथम कोशिका का पता लगाने वाले आपके रॉबर्ट हुक। क्या हो जाएगा दोस्तों? सर्वप्रथम कोशिका का पता first cell discovered Robert Hooke. इसके बाद अगला प्रश्न है, कोशिका का शक्ति केंद्र पावर ऑफ सेंटर किसे कहा जाता है? कोशिका का शक्ति केंद्र या कोशिका पावर ऑफ सेंटर जो कहलाता है वह कहलाता है दोस्तों mitochondria. First option is the right answer. कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। jaiswal सर आप सभी का अभिनंदन और स्वागत करते हैं। साथियों अगला प्रश्न है, कौन सी रचना पादप कोशिका प्लांट सेल को जंतु कोशिका अर्थात एनिमल सेल से विभेदित करती है? कौन सी रचना पादप कोशिका को जंतु कोशिका से विभेदित करती है?
कोशिका भित्ति, पर्णहरित, सेंटियोल या ये सभी। तो सेल वाल भी है, पर्णहरित भी है, क्लोरोफिल भी है और सेंटियोल भी है, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नो डाउट सभी लोग चीज़ें आप लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। दोस्तों, किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है? और दोस्तों है लाइसोसोम। जी हाँ दोस्तों, किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है? एग्जाम में प्रश्न आएगा तो आपका जवाब होना चाहिए आत्मघाती थैली के रूप में लाइसोसोम को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है और प्यारा सा फीडबैक आपका मिलेगा। डीएनए की द्विगुणित कुंडली डबल हेलिक्स मॉडल का पता किसने लगाया था? जी हाँ दोस्तों, तो वाटसन और क्रिक ने लगाया था। किसने लगाया था? वाटसन और क्रिक ने लगाया था, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, डीएनए का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो डीएनए का जो प्रमुख कार्य होता है वह होता है अनुवांशिक क्रियाओं का संचालन करना। D option is the right answer. इसके बाद अगला प्रश्न है, आरएनए किसमें पाया जाता है? तो आरएनए जो होता है वह आपके कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। इसके साथ ही अगला प्रश्न है, आनुवांशिकता का पिता किसे कहा जाता है? Father of genetics. तो आनुवांशिकता के पिता किसे कहा जाता है? सभी लोग जानते हैं, जनरल मेंडल की बात करेंगे। C option is the right answer. No doubt सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। बहुत ही सामान्य सा प्रश्न है कि मनुष्य में गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स की कुल कितनी संख्या होती है? देखिए, अगर जोड़ा पूछा जाता है तो तेईस जोड़े होते हैं। तेईस जोड़े में अगर दो का गुणा कर देते हैं तो हमारी कुल संख्या निकल के आ जाती है। तो मनुष्य में गुणसूत्रों की कुल संख्या फोर्टी सिक्स, छियालीस होते हैं, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, मनुष्यों में होने वाले अनुवांशिक रोग कौन-कौन से होते हैं? जी हाँ दोस्तों, जो जेनेटिक डिसीजेज होते हैं वे कौन-कौन से होते हैं, वो भी मनुष्यों में होने वाले। देखिए, वर्णांधता भी होता है जिसे हम ब्लाइंडनेस कहते हैं, हीमोफीलिया भी होता है और टर्नर सिंड्रोम भी होता है। ये मनुष्य में होने वाले अनुवांशिक रोग ये तीनों हैं, अर्थात ये सभी ऑप्शन जो डी ऑप्शन दिया गया है वह सही हो जाए।
अगला प्रश्न है, लड़का पैदा होगा जब, लड़का तभी पैदा हो सकता है जब फीमेल का तो एक्स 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 होता है और मेल का जो गुणसूत्र होता है वह एक्स वाई होता है। तो फीमेल का एक्स एक्स, मेल का एक्स वाई। लड़का तभी पैदा होगा जब फीमेल का एक्स और मेल का वाई गुणसूत्र होगा, एक्स वाई गुणसूत्र जो कि सी ऑप्शन में दिया गया है। बहुत ही सामान्य सा प्रश्न कह सकते हैं आज की डेट में, इतना जीके लेवल हो चुका है। पहले इन छोटी-छोटी चीज़ें कोई नहीं जानता था, एग्जाम में पूछे जाते थे, लेकिन अब लोग 50 से 60 परसेंट लोग जानते हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, जो नहीं करते हैं वो भी जानते हैं। हीमोफीलिया रोग से ग्रस्त व्यक्ति में क्या लक्षण दिखाई होगा? मान लीजिए आपके पास से कोई ऐसा रोगी है जो हीमी हीमोफीलिया से ग्रसित है, तो उसके लिए क्या लक्षण होगा, कैसे आप पहचान पाएंगे? तो हीमोफीलिया रोग से ग्रसित में रक्त का बहना जो है बंद नहीं होता है, रक्त लगातार स्रावित होता रहता है। इससे पता चल जाता है कि यह व्यक्ति जो है हीमोफीलिया रोग से ग्रसित है। अगला प्रश्न है, जीन के बारे में कौन सा कथन सत्य दिया गया है? देखिए, डीएनए की एक क्रियात्मक इकाई है, यह अनुवांशिकी की इकाई है, यह गुणसूत्र पर उपस्थित रहता है, यह उपरोक्त सभी। तो जीन के बारे में तीनों सत्य दिया गया। जो जीन होता है यह डीएनए की क्रियात्मक इकाई कहलाती है, यह अनुवांशिकी की भी इकाई कहलाती है और यह गुणसूत्र पर उपस्थित भी रहता है। अर्थात जो उपरोक्त सभी ऑप्शन दिया गया है, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नो डाउट सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। आइए बात बढ़ते हैं आपके अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों, जीन का सर्वप्रथम कृत्रिम विश्लेषण किसने किया था? सिंथेटिक सिंथेसिस की बात करेंगे, किसने किया था? तो जीन का सर्वप्रथम कृत्रिम संश्लेषण की अगर बात करते हैं तो नाम आता है हरगोविंद खुराना। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जीन का सर्वप्रथम कृत्रिम संश्लेषण किसने किया? तो खुराना का नाम आता है। और कब किया ये भी अगर सन पूछ लिया गया एग्जाम में तो सन पूछा जाएगा तो 1972 में डॉक्टर खुराना ने विश्व के पहले कृत्रिम जीन का निर्माण किया। ठीक है, हरगोविंद खुराना 1972, दोनों चीज़ों को याद कर लेना। अगला प्रश्न दिया गया कि प्राकृतिक चयन के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ नेचर सिलेक्शन के प्रतिपादक का नाम क्या है? तो प्राकृतिक चयन के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ नेचर सिलेक्शन के प्रतिपादन का जो नाम कहला जाता है वह एक ही नाम है, और वह दोस्तों है Charles Darwin. First option is the right answer.
अगला प्रश्न देखिएगा, अनुवांशिक संबंधी प्रयोग के लिए मेंडल ने किस पौधे का चुनाव किया? अगर मेंडल की बात आती है तो एक ही पौधा नाम आता है, सभी लोग जानते हैं, पीज या मटर के दानों की बात करते हैं। यह घटना दोस्तों आपके 1856 के बीच में है, जहाँ पे 10,000 से अधिक पौधे बोए और उनका परीक्षण जो है किया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि एक वर्णांध व्यक्ति जो कलर ब्लाइंडनेस है उसमें किस रंग की पहचान नहीं होती? तो जो भी व्यक्ति कलर ब्लाइंडनेस होगा, वर्णांध व्यक्ति होगा, उसमें दोस्तों लाल और हरा रंग की पहचान नहीं हो पाती है। बाकी लाल पीला हो जाएगा, हरा पीला हो जाएगा, लाल नीला हो जाएगा, लेकिन लाल और हरा में पहचान नहीं हो पाती। ये लोगों नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अगला, किस संघ के जंतुओं को जीव द्रव्य के स्तर पर गठित जंतु कहा जाता है? वह संघ आपको बताना है। किस संघ के जंतुओं को जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म के स्तर पर गठित जंतु कहा जाता है? और प्रोटोप्लाज्म का जिक्र हुआ है, मतलब हम किसकी बात करेंगे? प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ संघ के जंतुओं को जीवद्रव्य या प्रोटोप्लाज्म के स्तर पर गठित जंतु कहा जाता है। प्रोटोजोआ नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, एक कोशिकीय जंतु अमीबा एवं युगलिना को किस संघ के अंतर्गत रखा जाता है? क्या प्रश्न हमारा कह रहा है? एक कोशिकीय जंतु अमीबा एवं युगलिना को किस संघ के अंतर्गत रखा गया है? चार ऑप्शंस दिए गए, तो इसको भी दोस्तों किसके अंतर्गत रखा गया है? Protozoa. D option is the right answer. इसके बाद अगला प्रश्न है कि मेढक में श्वसन किस अंग के द्वारा होता है? तो मेढक में श्वसन किस अंग के द्वारा होता है, सभी बताइए। मेढक में श्वसन किस अंग द्वारा होता है? देखिए मेढक के कई श्वसन अंग होते हैं, बाहरी नाक भी होता है, आंतरिक नाक भी होता है, उदर भोजन, गला, ट्रेकिया, फेफड़ा, नहीं वह त्वचा से भी करता है, ग्लोम से भी पर करता है और फेफड़ों से भी कर लेता है, अर्थात इन तीनों से कर लेता है। तो मेढक एक ऐसा जीव है जो कई प्रकार से श्वसन या कई श्वसन अंगों द्वारा जो है श्वसन की क्रिया करता है। अगला प्रश्न है, वास्तविक मछली या रियल फिश कौन सी कहलाती है? जी हाँ दोस्तों, वास्तविक मछली कौन सी है? तो हिप्पोकैम्पस।
क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन यहाँ पे? Hippocampus is the right answer. कोई भी डाउट हो आप लोग बेफिक्र कमेंट कर सकते हैं। अगला, मेढक किस वर्ग ज-, का जंतु कहलाता है? तो एम्फीबिया वर्ग के जंतु मेढक कहला जाता है। इसके साथ ही स्तनियों का हृदय कितने कोष्ठ का होता है? तो स्तनियों का हृदय चार कोष्ठ का होता है। कितने का होता है? स्तनियों का हृदय कितने कोष्ठ का होता है? एग्जाम में प्रश्न आता है तो सही उत्तर आपका जवाब होना चाहिए चार। अगर प्रश्न आए मानव, मानव हृदय में अनुमानित कितनी कोशिकाएं होती हैं, तो मानव हृदय में अनुमानित दोस्तों लगभग दो से तीन बिलियन हृदय मांसपेशी कोशिकाएं होती हैं, जो हृदय की कुल कोशिका संख्या के एक तिहाई से भी कम होती है। अगला, स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान किस जंतु में पाया जाता है? स्तनधारी वर्ग के देखें, चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शनों में से आपको राइट आंसर बताना है। तो स्तनधारी वर्ग में दोस्तों रक्त का सबसे अधिकतम ताप जिस जंतु में पाया जाता है वह जंतु है बकरी। B option is the right answer. No doubt सभी समझ गए हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। मछलियाँ किस अंग से सांस लेती हैं? मछलियों गिल होता है, उसके द्वारा जो है मछलियाँ जो है सांस लेती हैं। इसके साथ अगला प्रश्न बहुत ही इंटरेस्टेड है कि सबसे बड़ा स्तनधारी का नाम क्या है? सबसे बड़ा स्तनधारी नोट कर लीजिएगा, हाथी, डॉल्फिन, मनुष्य, ब्लू व्हेल। तो इनमें से देखा जाए तो सबसे बड़ा जो बस ट्रेन के बराबर भी हो सकता है और वह दोस्तों है blue whale. D option is the right answer. अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो विश्व का सबसे छोटा पक्षी कहलाता है हमिंग बर्ड। विश्व का सबसे छोटा पक्षी एग्जाम में आता है तो हमिंग बर्ड दुनिया का सबसे छोटा पक्षी माना जाता है। हमिंग बर्ड को हिंदी में कि-, किसके नाम से जानते हैं? तो गुंजन के नाम से भी जाना जाता है, गुंजन पक्षी के नाम से भी जाना जाता है और इसे ट्रोड-, ट्रोकिलिडी कहते हैं। किस कुल का है? ट्रोकिलिडी कुल का यह आपका पक्षी कहला जाता है।
अगला, कशेरुक जंतु के शरीर का सर्वाधिक कठोर भाग कौन सा होता है? और वह दोस्तों इनेमल होता है। कशेरुकी जंतु के शरीर का सबसे सर्वाधिक कठोर भाग होता है इनेमल। अगला, व्हेल में श्वसन किस अंग में होता है? तो मछलियों में गिल द्वारा होता है, तो व्हेल में किसके द्वारा होता है? सही बताइए। व्हेल मछली में श्वसन किस अंग में होता है? तो राइट ऑप्शन है लंग, फेफड़े के द्वारा होता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को कन्फ्यूजन नहीं होना है कि व्हेल है तो आप लोग कन्फ्यूजन हो जाएं, कन्फ्यूज हो जाएं, तो ऐसा कतई नहीं करना है आपको, कन्फ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। आधुनिक मानव को जंतुओं को किस वर्ग में रखा गया है? जो आधुनिक मानव हैं, हम और आप हैं, तो इनको जो जंतु हैं किस वर्ग में रखा गया है? तो प्राइमेट्स में रखा गया है। किस में रखा गया है? प्राइमेट में जो है, जो हम आधुनिक मानव हैं तो प्राइमेट में इनको जो है रखा गया है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। ऊतकों के अध्ययन, सेल्स टिश्यू स्टडीज संबंधी विज्ञान को क्या कहा जाता है? ऊतकों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को क्या कहा जाता है? जी हाँ, सेल्स टिश्यू स्टडीज, और ये दोस्तों कहला जाता है हिस्टोलॉजी। क्या हो जाएगा दोस्तों? Histology is the right answer. अगला प्रश्न है, बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न दिया गया है, कोशिकाओं के समूह ग्रुप ऑफ सेल्स को क्या कहा जाता है? तो ग्रुप ऑफ सेल्स यहाँ पे क्या कहलाता है? टिश्यू, ऊतक। कोशिका के समूह को ही ऊतक कहते हैं। ग्रुप ऑफ सेल्स टिश्यू की बात होती है। अगला है, पुनरुत्पादन की क्षमता किस प्रकार के ऊतकों में सर्वाधिक होती है? पुनरुत्पादन की क्षमता जो है उपकला। D option is the right answer. अगला प्रश्न है, शरीर में सभी ऐच्छिक या ऑप्शनल तथा अनैच्छिक क्रियाएं को नियंत्रण या नियंत्रित करने वाले ऊतक का नाम क्या है? जी हाँ, शरीर में सभी ऐच्छिक तथा अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाला जो ऊतक कहलाता है वह कहलाता है तंत्रिका। C option is the right answer. अगला प्रश्न है, रक्त किस प्रकार का ऊतक कहलाता है? तो जो रक्त होता है वह आपका संयोजी कनेक्टिव टिश्यू कहला जाता है। B option is the right answer.
अगला प्रश्न है, अरेखित पेशी ऊतक कहाँ पाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, जो अरेखित पेशी ऊतक होता है ये कहाँ पाया जाता है? हार्ट, स्टोमैच, डाइटनेल, स्किन। तो अरेखित जो पेशी ऊतक होता है दोस्तों वह आपके आमाशय में पाया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही कर लेना है। नो डाउट सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। अगले प्रश्न की बात करें, संयोजी ऊतक कनेक्टिव टिश्यू के उदाहरण एग्जाम्पल्स बताना। तो संयोजी ऊतक के लिम्फ भी है, बोन्स भी है, प्रोटीन भी है। यानी कनेक्टिव टिश्यू के जो एग्जाम्पल्स है लिम्फ, बोन्स, प्रोटीन, ये तीनों हो जाएंगे, अर्थात ऑल ऑफ एबव, ये सभी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी कमेंट करते रहिएगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। सभी प्यारे ब्रदर्स एंड सिस्टर सभी का वेलकम, अभिनंदन है। दोस्तों, संकुचनशील ऊतक जो होते हैं वो किस नाम से जाने जाते हैं? तो संकुचनशील जो ऊतक होते हैं मसल्स टिश्यू अर्थात पेशी ऊतक के नाम से जाने जाते हैं। D option is the right answer. अगला प्रश्न है, चेतना ऊतक किस प्रकार का ऊतक को कहा जाता है? तो चेतना ऊतक जो होता है वह आपके तंत्रिका प्रकार का ऊतक कहला जाता है। बी ऑप्शन सही कर लेना। हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है? तो हीमोग्लोबिन आरबीसी में पाया जाता है, सभी जानते हैं। अगला, किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो पिट्यूटरी या ग्रंथि की बात करेंगे, सी ऑप्शन की बात करेंगे। मानव शरीर में हड्डियां या हड्डियों की कितनी संख्या होती है? तो मानव शरीर में टोटल 206 हड्डियां होती हैं। इसके बाद अगला जो प्रश्न है कि भोजन में उपस्थित शर्करा को माल्टोज में बदलता है, तो कौन बदलता है? Ptyalin. First option is the right answer. अगला, भोजन का अवशोषण शरीर के किस अंग में होता है? तो भोजन का जो अवशोषण होता है वह स्मॉल इंटेस्टीन अर्थात छोटी आंत में होता है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सी कहला जाती है? तो वह कहला जाती है दोस्तों यकृत, लीवर की बात करेंगे। अगला, इंसुलिन की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा होता है? तो इंसुलिन की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग डायबिटीज होता है, जिसे हिंदी में शुगर कहते हैं। कौन पोषक पदार्थ को त्वरित ऊर्जा प्रदान करता है? ऐसा पोषक पदार्थ जो शरीर को बिल्कुल तुरंत ऊर्जा दे दे, और वह कहलाता है carbohydrates. D option is the right answer.
अगला है, शरीर में गैसों का विनिमय किस अंग में होता है? तो गैसों का विनिमय फेफड़ा लंग में होता है। फिफ्टी क्वेश्चंस कंप्लीट कर चुके हैं, फिफ्टी क्वेश्चंस और करेंगे। वृक्क या किडनी की कार्यात्मक इकाई क्या कहलाती है? तो वृक्क या किडनी की कार्यात्मक इकाई नेफ्रॉन कहलाती है। अगला है, नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थों में सबसे अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? तो नाइट्रोजनी, नाइट्रोजनी जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं उनमें जो सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है और वह कहला जाता है urea. D option right answer हो जाएगा। नो डाउट सभी समझ गए हैं। बात करेंगे प्रश्न की। manav sharir की पिट्यूटरी ग्रंथि स्थित होती है, कहाँ पर स्थित होती है? तो हमारे और आप में जो पिट्यूटरी ग्रंथि जो सबसे बड़ी ग्रंथि है ये स्थित कहाँ पे होती है? तो ये मस्तिष्क ब्रेन में स्थित होती है। कहाँ पे होती है? मस्तिष्क ब्रेन पर स्थित होती है। आँख में किस भाग के नष्ट होने पर आँखों की रोशनी समाप्त हो जाती है? जी हाँ, तो आँख का जो कार्निया होता है, अगर आपके आँख के कार्निया का नष्ट हो गया है तो आँखों की रोशनी आपकी समाप्त हो जाएगी। सी ऑप्शन राइट आंसर कर। इसके बाद अगला प्रश्न, लाल रक्त अर्थात आरबीसी का निर्माण कहाँ पर होता है? तो आरबीसी का निर्माण जो होता है लाल अस्थिमज्जा रेड बोन मैरो में होता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, कशेरुक दंड में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? सभी बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करते जाइए। कशेरुक दंड में हड्डियों की कुल संख्या पाई जाती है तिरसठ, बावन, बयालीस, तैंतीस। तो टोटल दोस्तों यहाँ पे हम थर्टी थ्री की बात करेंगे। सात जो होती है वह होती है ग्रीवा, बारह जो होती हैं सात ग्रीवा होती हैं, बारह वक्षीय होती हैं, पाँच कटी होती हैं, पाँच त्रिक होती हैं और चार कॉक्सियल होती हैं। फिर भी यह छब्बीस अस्थियों का बना होता है, क्योंकि पांच त्रिक कोशिकाएं संलयित होकर एक सेक्रम का निर्माण करती और चार कॉक्सियल कशेरुकी संलयित होकर एक अनुत्रिक का निर्माण करती। तो टोटल थर्टी थ्री नोट कर लेना।
अगला प्रश्न है, शरीर की सबसे लंबी हड्डी लॉन्गेस्ट बोन कौन सी कहलाती है? और जांघ की हड्डी जिसे हम फीमर कहते हैं, सी ऑप्शन सही होगा। अब सबसे छोटी हड्डी का नाम बताइए, जो कान की हड्डी है, क्या नाम है सभी बताइए। सबसे छोटी हड्डी मानव शरीर। अगला है, मानव शरीर में रक्त कहाँ शुद्ध होता है? तो रक्त के शुद्ध होने का कार्य कहाँ पर होता है? वृक्क पर होता है। अगला है, मनुष्य के हृदय का स्पंदन एक मिनट में कितनी बार होता है? तो नॉर्मल सामान्यतः seventy two times. First option is the right answer. किस रक्त समूह को सर्वदाता कहा जाता है? यूनिवर्सल डोनर, तो ओ रक्त समूह। रक्त समूह से ब्लड रिलेशन से प्रश्न आता है, ब्लड ग्रुप से, ये भी ध्यान देना है, जो कि नॉर्मल होता है, एक बार समझ जाएंगे। किस ब्लड ग्रुप को सर्वग्राही कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, यूनिवर्सल एक्सेप्टर, सभी से सभी के लिए एक्सेप्ट है, कोई भी ग्रुप हो सर्वग्राही होगा, और वह कहलाता है ए बी रक्त समूह। ए बी रक्त समूह सर्वग्राही होता है और ओ होता है सर्वदाता। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है साथियों? तो सभी लोग जानते हैं कैल्सीफेरॉल, विटामिन डी का रासायनिक नाम। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं दिया गया है? तो विटामिन ए रेटिनॉल सभी लोग जानते हैं, विटामिन ए की कमी से रेटिनॉल होता है। Vitamin C ascorbic acid, vitamin B thiamine. Vitamin K का रासायनिक नाम क्या होता है सभी बताइए। विटामिन के रासायनिक नाम टोकोफेरॉल क्या सही दिया गया है सभी बताइए, सभी बताइएगा। विटामिन के की बात करें हैं तो मेनक्विनोन या फाई फाइलोक्विनोन कहा जाता है, ना कि टोकोफेरॉल। तो बेमेल दिया गया है। अगले प्रश्न की बात करें साथियों, मानव शरीर में आयोडीन की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा होता है? और वह कहलाता है दोस्तों रोग ग्वाइटर। कौन सा रोग कहला जाता है? ग्वाइटर रोग कहला जाता है।
इसके साथ अगला प्रश्न कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ध्यानपूर्वक सुमेलित, विटामिन और इससे कमी से रोक दिया गया है। देखिए दोस्तों, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, सभी जानते हैं। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, विटामिन डी से नपुंस-, नपुंसकता, विटामिन ई की कमी से नप-, नपुंसकता होता है और विटामिन डी की कमी से क्या होता है, सभी लोग बताइए। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आपने नाम सुना होगा, और हम किसकी बात कर रहे हैं? हड्डी से संबंधित जो रोग होता है, जिसे हम रिकेट्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो विटामिन बी और सी ये जल में घुलनशील है, बाकी ए डी ई के ये वसा में घुलनशील है। ब्रैकेट के अंदर एडेक जो होता है वसा में घुलनशील है और जल में केवल विटामिन बी और सी ये जल में घुलनशील है, विलेय है, अर्थात विटामिन बी सी यानी कि option number D is the right answer. No doubt सभी लोग समझ गए हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। लाल रक्त कण का जीवन काल कितना होता है? जी हाँ दोस्तों, आरबीसी लाइफ स्पैन पूछा जा रहा है, तो नॉर्मल तौर पर दोस्तों 120 दिन की बात करते हैं। अगला दिया गया कि शरीर में ताप का नियंत्रण कौन करता है? हमारी बॉडी में ताप का नियंत्रण कभी घटेगा बढ़ेगा, ये नियंत्रित बना रहता है। ये बना कैसे रहता है? इसका जो कार्य होता है वह होता है हाइपोथैलेमस। हमारे बॉडी में भी सभी का कार्य बटा हुआ है कि आपको क्या करना है, तो हाइपोथैलेमस को क्या किया जाता है? ताप को नियंत्रण करने का कार्य दिया जाता है। हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य होता है ऑक्सीजन का वहन करना। First option is the right answer. अगला प्रश्न है कि हीमोग्लोबिन का महत्वपूर्ण घटक क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन का महत्वपूर्ण घटक जो होता है वो होता है आयरन अर्थात लोहा। B option is the right answer. अगला बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न है कि किडनी का मुख्य कार्य क्या होता है? तो किडनी का मुख्य कार्य होता है शरीर में से अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन कर देना। किसके द्वारा? वृक्क के द्वारा। हड्डियों एवं दांतों के निर्माण में मुख्य घटक क्या होता है? देखिए हड्डियों और दांतों में कैल्शियम तो होता ही होता है, इसके साथ साथ फास्फोरस भी होता है, अर्थात डी ऑप्शन, आ बा दोनों इधर राइट आंसर।
अगला है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्मॉलेस्ट बोन कौन सी कहलाती है? वह कहलाती है स्टेप्स, जो कान की हड्डी है, मैंने बताया था ना। जांघ की हड्डी फीमर जो सबसे लंबी है और कान की हड्डी स्टेप्स है जो सबसे छोटी हड्डी है। का ये प्रश्न जो है दोनों कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो कि इम्पोर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन सूर्य की रोशनी से बनता है? तो सभी लोग जानते हैं विटामिन डी ही एक ऐसा स्रोत है जो सूर्य की रोशनी से हमें फ्री में प्राप्त हो जाता है। किस प्रकार से दोस्तों? फ्री में प्राप्त होता है, ठीक है। मनुष्य द्वारा सांस में ली जाती है, तो सभी लोग जानते हैं हम किसका सांस में क्या लेते हैं, सांस में हम ओ टू लेते हैं और सी ओ टू छोड़ देते हैं, ओ टू ग्रहण करते हैं, सी ओ टू छोड़ देते हैं, ठीक है। अगला, वयस्क मानव में दांतों की कुल संख्या कितनी होती है? तो आपने सुना होगा बत्तीस दांत, बत्तीसा कहते हैं ना, बत्तीसी मत निकालो, तो वही एक बन जाता है, बत्तीस दांत है, इसलिए ज़्यादा हंसने वाले को यही बोल देते हैं कि बत्तीसी मत निकालो। वायरस से फैलने वाला रोग एड्स भी है, चेचक भी है, खसरा भी है, ये तीनों ऐसे रोग हैं जो वायरस से फैलने वाले रोग हैं। ये सभी ऑप्शन is the right answer. अगला प्रश्न है दोस्तों, मलेरिया रोग किस परजीवी के संक्रमण से होता है? मलेरिया रोग तो संक-, संक्रमण से होता है, लेकिन किस परजीवी के, और वह कहलाता है Plasmodium. First option is the right answer. अगला है, मलेरिया रोग के परजीवी का वाहक कौन होता है? तो मलेरिया परजीवी का वाहक होता है मादा एनोफिलीज मच्छर होता है, केवल मादा होता है, ठीक है, नर को दोष मत दीजिएगा, नर को दोष नहीं दीजिएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा रोग दूषित जल के सेवन से होता है? तो एक हैजा ऐसा रोग है, अगर आप दूषित जल पीते हैं खासतौर पर बारिश के मौसम में, तो आपको जो है हैजा रोग की संभावना हो सकती है। डायलिसिस का प्रयोग किस रोग के इलाज के लिए किया जाता है? तो डायलिसिस जो होता है किडनी अर्थात गुर्दा रोग के इलाज के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, बच्चों में बीसीजी का टीका किस रोग के प्रतिरक्षण हेतु लगाया जाता है? आपने देखा होगा बच्चों में जो है बीसीजी का टीका या टीकाकरण आपने नाम सुना होगा, जो बच्चों में अधिकतर लगाया जाता है साल में, ठीक है। तो बच्चों में बीसीजी का टीका किस रोग के प्रतिरक्षण हेतु लगाया जाता है? मान लीजिए एग्जाम में प्रश्न आ गया, तो किसके संक्रमण के लिए? TB, B option right answer. अगला, जीवाणु बैक्टीरिया द्वारा होने वाले रोग को चुनना है। जो रोग बैक्टीरिया द्वारा होता है, जो रोग जीवाणुओं द्वारा होता है, उस ग्रुप को हमें चुनना है। नीचे देख लीजिएगा, ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर ऑलरेडी दिए गए हैं और ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें बताना है। पहला तो हो जाता है टीबी, दूसरा होता है कुष्ठ, पांचवा होता है सिफिलिस। जी हाँ दोस्तों, जीवाणु द्वारा होने वाले रोग हैजा, मियादी बुखार, निमोनिया, तपेदिक, क्षय रोग, प्लेग, ये सारे आते हैं। तो यहाँ पे हम जो ऑप्शन हमने बताया था आपको वो आपको नोट कर लेना। अगला, मच्छर द्वारा फैलने वाला रोग तो सभी लोग जानते हैं, मलेरिया भी है, डेंगू ज्वर है, पीत ज्वर, ये सभी हो जाएंगे, इसलिए डी ऑप्शन का यहाँ पे हम चयन कर लेंगे। अगला जो दिया गया है कि घरेलू मक्खी द्वारा फैलने वाला रोग को चुनना है, जो घरेलू मक्खी द्वारा जो है फैलने वाला रोग होता है। जी हाँ दोस्तों, घरेलू मक्खी द्वारा फैलने वाला रोग, राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा सभी बताइएगा। तो हैजा, अतिसार और प्लेग, ये क्या है? घरेलू मक्खी द्वारा फैलने वाले रोग। प्लेग या तपेदिक होगा, सही बताइए। तो हैजा, अतिसार और प्लेग नोट कर लीजिए। दोस्तों कौन सा जंतु जो है प्लेग महामारी एपिडेमिक को फैलाने में सहायक होता है? और वह सभी लोग जानते हैं चूहा। प्लेग का नाम आता है तो चूहा का नाम अवश्य आ जाता है। वनस्पति विज्ञान के पिता किसे कहा जाता है? फादर ऑफ बॉटनी। जी हाँ दोस्तों, फादर ऑफ बॉटनी तो थ्रियोफेट्स, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। शैवालों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को क्या कहा जाता है? शैवालों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को फाइकोलॉजी कहा जाता है। अगला, कवकों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को क्या कहा जाता है? कवक, तो कवक को अध्ययन संबंधी को माइकोलॉजी, कवक को माइकोलॉजी नोट कर लीजिएगा। दोस्तों विषाणु की खोज किसने की? जी हाँ दोस्तों, विषाणु की खोज किसने की? तो राइट ऑप्शन होगा Ivanovsky, Ivanovsky is the right answer. Ten question already बचे हुए हैं। सजीव एवं निर्जीव के बीच की कड़ी को किसे कहा जाता है? सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी को क्या कहा जाता है? सभी लोग बताइए।
सजीव एवं निर्जीव के बीच की कड़ी को क्या कहा जाता है? राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Virus. B option is the right answer. अगला, बैक्टीरिया की खोज किसने की? Discovery of bacteria. Right answer Antony van Leeuwenhoek. First option is the right answer. Rabies के टीके की खोज किसने किया था? जी हाँ दोस्तों, रेबीज के टीके की खोज किसने किया? तो लुई पाश्चर का नाम आता है, एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे। अगला है, पाश्चुराइजेशन के बारे में कौन सा कथन सत्य दिया गया है? लुई पाश्चर ने इस विधि का इजाद किया। इसी विधि से दूध की कुछ दिनों तक सुरक्षित रखा जाता है। इस विधि में दूध को सुरक्षित रखने के लिए बासठ डिग्री सेल्सियस से तीस मिनट तक गर्म किया जाता है या उपरोक्त सभी। साथियों, पा-, पाश्चुराइजेशन के बारे में हम कथन में देखा जाए तो ये आपके तीनों कथन सही दिए गए, अर्थात उपरोक्त सभी ऑप्शन वाला हमारा ऑलरेडी सही हो जाएगा। अगला, टीबी के टीके की खोज किसने किया? जी हाँ, तो टीबी के टीके की अगर बात करते हैं रॉबर्ट कोच ने किया। इसके साथ अगला बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है, कौन सा पौधा कवक एवं शैवाल का परस्पर संबंध दर्शाता है? Fungi and algae. Right answer lichen. Lichen जो पौधा होता है कवक और शैवाल को परस्पर संबंध को दर्शाता है, वह आपका lichen is the right answer. अगला प्रश्न है, किस पौधे की पत्ती में जड़ पाई जाती है? जो ब्रायोफाइलम होते हैं, इस प्रकार के पौधों में जो, पौधे की पत्ती में जड़ पाई जाती है, पत्तियों में जड़, ध्यान दीजिएगा, किस पौधे में? ब्रायोफाइलम के पौधे में पत्तियों में जड़ पाया जाता है। अब सुमेलित करना है, सूची दी गई है, तनों के रूपांतरण दिया गया है और उदाहरण दिया गया है, नीचे आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है। तो प्रकंद की बात करेंगे तो हल्दी, स्तंभ कंद की बात करेंगे तो आलू, शल्क कंद की बात करें तो शल्क कंद किस में आ जाएगा?
तो शल्ककंद ऑप्शन में देखा जाए तो प्याज कहलाएगा। शल्कंद क्या कहलाएगा? प्याज। और घनकंद जिमी कहा जाएगा। यानी कि राइट ऑप्शन यहाँ पे जो थ्री फोर वन टू वाला सही हो जाएगा। हल्दी, आलू, प्याज, जिमीकंद। क्या हो जाएगा? प्रकंद के लिए हल्दी, स्तंभ कंद के लिए आलू, शल्क के लिए प्याज और घन कंद के लिए जिमीकंद। अगला प्रश्न है, शुष्कोभिद लक्षण वाला पौधा कौन सा होता है? तो शुष्कोभिद लक्षण वाला पौधा हमारा नागफनी का कहलाया जाता है। और हंड्रेड नंबर क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पर। पौधों में प्रकाश संश्लेषण पत्तियों के किस भाग में संपन्न होता है? जी हाँ, तीन भाग पत्तियों के दिए गए हैं और वह भाग है लेमिना, अर्थात पर्णदल में प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस का कार्य जो है संपन्न होता है पर्णदल लेमिनियम। तो दोस्तों ये रहे टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस आपके जो हमने कंप्लीट किया जीव विज्ञान biology के। आपको कैसे लगे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करके बताइएगा, फीडबैक करके बताइएगा। और गवर्नमेंट एग्जाम प्रिपरेशन के लिए, बेहतरीन क्लास के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए चैनल को फॉलो करते रहें। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।